नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि दो नंबर्स को किस तरीके से हम स्वैप कर सकते हैं यूजिंग Typescript. तो चलिए स्क्रीन की तरफ चलते हैं। ओके, तो अब आप यहाँ देख सकते हो कि सबसे पहला तरीका है यूजिंग अ टेम्परेरी वेरिएबल। तो हम क्या करेंगे, दो नंबर्स को स्वैप करना है। मान लेते हैं वो दो नंबर्स है ए और बी, और हम तीसरा वेरिएबल लेते हैं जिसे हम कहते हैं टेम्परेरी वेरिएबल, और फॉर्मूला होता है c equal to A, A equal to B, B equal to C. तो यहाँ पर देखिए हमने लिया है टेम्प जो कि c, c equal to A, A equal to B, B equal to C. और रिटर्न क्या करेंगे दोस्तों, रिटर्न करेंगे इन दोनों नंबर्स को जो स्वैप हो चुका है उसका एक एरे। तो ये एरे हमने यहाँ रिटर्न किया है नंबर्स एरे, और ये देख सकते हो हमने नंबर्स एरे का रिटर्न टाइप भी दिया है। अब इसको यूज कैसे करेंगे, हम मान लेते हैं ए और बी की वैल्यू दो वेरिएबल्स है जिसमें 5 और 10 हमने स्टोर कर दिया है। हम स्वैप नंबर फंक्शन को कॉल करेंगे, ए और बी की वैल्यू पास करेंगे, वो रिटर्न क्या करेगा, इन दोनों को स्वैप करके 10, 5 एरे रिटर्न करेगा। तो 10, 5 यहाँ से रिटर्न होगा और 10 स्टोर हो जाएगा ए के अंदर और बी के अंदर हो जाएगा 5, और इस तरीके से हम ए और बी को स्वैप कर पाएंगे। दूसरा तरीका जो दोस्तों है वो है डी स्ट्रक्चरिंग असाइनमेंट। डी स्ट्रक्चरिंग का क्या मतलब होता है दोस्तों, इसका मतलब होता है कि आपका जो एरे है या ऑब्जेक्ट है उसके एलिमेंट को आप दूसरे एक एलिमेंट के अंदर, एरे के अंदर, वेरिएबल के अंदर स्टोर कर सकते हो। कैसे, ये देखते हैं। ये हमने देखो फंक्शन बनाया है स्वैप नंबर डी स्ट्रक्चरिंग। यहाँ पर भी हमने दो पैरामीटर लिए हैं, num one num two. Return type हमारा वैसे ही नंबर्स, अ, एरे है। अब यहाँ पर जो भी हमने दो नंबर्स भेजे हैं, नंबर 1 और नंबर 2, उसको हमने यहाँ पर स्वैप कर दिया इस एरे के अंदर और इसको असाइन कर दिया नंबर 1 नंबर 2 दूसरे एरे में। तो जो नंबर 2 था नंबर 1 में चला गया, नंबर 1 में जो था नंबर 2 में चला गया, और इस एरे को हमने रिटर्न कर दिया और वो इस एरे एक्स और वाई के अंदर वैल्यू स्टोर हो गई। तो इस तरीके से ये हमारा जो नंबर है वो स्वैप हो गया और उसकी नई वैल्यू एक्स और वाई में 20 और 15 हो गई। तो ये था दोस्तों दो तरीके जिसमें दो नंबर्स को स्वैप कर सकते हो आप Typescript के अंदर। I hope आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी। ऐसे ही इंटरेस्टिंग कोडिंग को सीखने के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।